वेल्कम स्टूडेंस नमी कक्षा का दूस्टरा पार्ट गाने वाली चिरिया इस पार्ट के बारे में हमने पिछली कक्षा में सुनाता अब इस पार्ट के कुछ व्याकर्न खागे हैं इनको भी हम पढ़ेंगे आप सब आपके टेक्स्ट बुक्स कोल दीजिए पेज रंबर 9 है वहां कुछ आत्ग राहता और अत्ग राहता प्रतिक्रिया अभिवेक्ति श्रोजनात्मकता और भाषा की बार ये सब दी गए हैं उनके बारे में भी मैं आपको जानकारी दोंगी आपको टेक्स्ट बुक को आप सब पेज रंबर 9 ओपन कर लिजिए अब सब अब देखे यहां अर्थ ग्राहता प्रतिक्रिया जो भी प्रिश्ण है यहां मैं पढ़ती हूं आपको समझाती हूं आप ध्यान से देखे एक पिंसल पे रख लिजिए आपके पास जो शर्द अर्द नहीं आये है तो अर्द वहां लिख लिजिए आ आ कालम में देखे क्या लिका गया है यहां प्रेश्णों के उत्तर दीजिए प्रेश्णों के उत्तर बताईए यहां दिया गया है दीजिए भी बोल सकते हैं प्रेश्णों के उत्तर बताईए पहला प्रेश्ण क्या दिया गया है कुछ पक लचियों के नाम बताईए यहां लिख लीज़िए और दूसरा प्रिश्ण क्या दिया गया है संगीत मनोरनजन का एक साधन है इसके बारे अपने विचाड बताईए संगीत मनोरंजन का एक साधन है मने मैं तेल्गु में भी कहती हूँ आपको संगीत संगीत मने दी मनोरंजन का एक साधन है मनस की आनंदम कलग चेसे दी एट्राट चेसे दी अन चेप्पांटु नार। मनस की शान्तिनी कलगी चेए 20 ओक साधनम गा मनंग चेप्पकोच्चु इसके बारे में अपने विचार बताईए दीन की मी रेला समर्दिस तरू, मी योक का आलो चन्य विवरेंच अंडी, अन्च पांटुना रिकड़, नेक्स्ट, आ कालम में देखे, आ दूसरा, पाट पड़िये अभ्यासकारी कीजिये, पाट पड़िये अभ्यासकारी कीजिये मैंने इस पाट को आपको समझा दिया था ना, अब आप उस पूरा पाट पड़कर टेक्स्ट बुक में आप पड़कर इस प्रश्न का वुतर देना चाहिए, इस प्रश्न क्या है, देखे यहाँ, वाक्यों को सही क्रम दीजिये, यहाँ कुछ वाक्य दिया गया है, पांच वाक्यों को आप सही क्रम में लिखना चाहिए, मने यह सही क्रम में नहीं है, एस सारा वाक्य, आप इस कहानी के अनुसार येस वाक्यों को क्रम में लिखना चाहिए, पहला वाक्य देखिए, तुरंत वह राजा को अपना संगीत सुनाने आ पहुंची, तुरंत वह राजा क अपना संगीत सुनाने आ पहुंची। दूसरा देखिए। दूसरा देखिए। पाट पढ़िये अप्यासकार्य कीजिये। अपना संगीत सुनाने आ पहुंची। तीसरा वाख्य पहला वाख्य। अपना संगीत सुनाने आ पहुंची। येवरू, हु, किस्से, वित्वूम, येवरू तो चप्पयरू। येवरू, येवरू येवरू अन्नमाटल। येवरू, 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 येवरू तो अन्नमाटल। तुम लोगोंने कभी मुझे गानिवाली चिडिया के विशय में नहीं बताया। तुम लोगोंने कभी मुझे गानिवाली चिडिया के विशय में नहीं बताया। मीरू येवरू कुड़नाकू ये पाट पाडे पक्षी गुरिंचे चपले दू। किसने बताया। राजाने किससे साइन कोन से। ऐसा लिखना चाहिए। कैसे लिख चतने है। राजाने साइन कोन से कहा। राजगर साइन कुरतो अन्नारू अन्रायली फरस्ट दानकी। सेकंड वान थर्ड वान ये हाट रैट दट। हमारे राजा तुम्हारा मधुर संगीत सुनना चाहती है। ये किसने कहां और किस्से कहां येवरु चप्पयरू येवर्तो चप्पयरू येवर्तो चप्पयरू हमारे राजा मायोक राजगरू नियोक संगीत अन्नी विनालन अन्कुण्टो नहरू अन्नी येवरू येवर्तो अन्नारो रायल मिरिकड़। मुझे अपना संगीत नेनु नायोक संगीताननी महनत करने वालों को भी कस्ट पड़ेवारी की कुड़ा नेनु विनिपिन चाली वरेते स्रामिकु लुंटारो इपाटम योक्का इद खदलो उन्नट वंटी साराम समधे कदा स्रामिकों को और किसानों को हम ज्यादा ध्यान चाहिए उनका आदर करना चाहिए यही हमारा पाटका साराम से इसलिए मुझे अपना संगीत महनत करने वालों को भी सुनाना है यही तब यवरु यवरतो अन्ना रने द्राइंडी मूडु नेक्स्ट इने कॉलम चोंडी अनुचेत पढ़कर प्रेश्णों के उत्तर दीज भारत सरकार ने वन्य जीवों के समरक्षन के लिए सन 1972 में वन्य प्राणी सुरक्षा अधिनियम 1972 बनाकर सभी राज्यों में वन्य प्राणीयों के शिकार पर प्रतिभंद लगाया दिया हैं येवं वन्य जीवों के स्वच्चंद विचरण के लिए देश के विभिन बागों में 79 राष्टिय वुद्यानवनों और 3-9 अभियारण्यों येवं 35 प्राणी वुद्यानों का निर्मान किया गया हैं इसके साथ ही दुल्लब प्रजाती के वन्य जीवों के सुरक्षा के लिए प्रोजेक्ट टाइगर जैसी योजनाएं आरंब की गई हैं यहां ये कानुच्छे दिया गया है हम नवी कक्षा में एसी अनुच्छे दों का प्रेश्म का जवाब लिखना हम सीखना चाहिए क्योंकि दसवी कक्षा में इनसे ही हम आदिक अंक मिल सकते हैं क्योंकि वहां अनुच्छे दोते हैं वहां वहां वह भी लिखना चाहिए इसलिए आप यहां से नवी कक्षा में ही आप यह सीखने की कोशिश करना चाहिए मनम ये अन्नुच्छे नेर्च कोट मने दी चाला इंपोर्टेंट अनमाठा जागरत का मनां चादवटम रायटम करनका नेर्च कुँटे 10th क्लास लो दीन की चाला स्कोप उन्टने मैं अग्जम मार्च दीन लो मनकी स्कोवर होती गाबटी खच्ची तंगा मनम इलांट अन्नोन पैसेजस नी मनकी मनंगा नेर्च कोडानके प्रायतनी चाली उकटिके रोंड साल चादवाली चादि भी अर्धम चेसको वाली प्रस्तु ताम इकड उन्नट वांटी पैरग्राफ की नेर मीनिंग चेपतान कोँज भारत सरकार ने वन्य जीवोंके समरक्षन के लिए वाइल्ड आनिमल्स वाटकी समरक्षन चेटान की पंतमीद वंदल डब्बै रोंडो समच्चरललो वन्य प्राणी सुरक्ष अधिनियम अधिनियम मंट एंगले दू उक आर्टिकल अन्माट उक चट्टम उक चट्टानी तीस्करोडन जर्गिन्द एपड़ू पंतमीद डब्बै रोंडो समच्चरललो मने इंडियन गोवन्मेंट वन्य प्राणुल्ली चम्प कोड़ू वन्य जीवोंके स्वच्चन विचरन के लिए देश के विबिन्न पागो में इक विबिन्न प्राम्तललो कुड इसके साथ साथी दुर्लल प्रजाती के वन्य जीवोंकी सम्रक्षन के लिए इक कोन्नी मुख्यमेने जन्तूल उन्टाई त्वरगा आवी उन्डवनमाट कनुमर गय पोतु उन्टाई अला अंटि वाट की प्रोजिक्ट टाईगर जैसी योजना इयें प्रोजिक्ट टाईगर अने टुवन्टी वोका कुणि योजनल कोड अकड़ मनिकी कोनि प्लांस अन्माट योजन आंटे प्लांनिंGS कोडा कोनि वेयतम जर्गीनदन अन्माट गौवन्मेंट फरस्ट प्रिश्टलो यमांट यहां पर कितने राश्री उध्यानों की सम्क्या बताई गई हैं आप लिख लेजे कितने how many how many you had to write number you had to write here second question now third question भागों की सुरक्षा के लिए कौन से योजना what is the plan ये plan ने तीस कोडम जर्गिन दी गौर्नमेंट आने दी कड़िए अप्तुना रर्माट थार्ड कोशिन लो next पर देखिए अभिविक्तिश रुजनात्मा कता यहां कुछ प्रश्नी दिया गया है आमे देखे ये न प्रश्नों के उत्तर 2-3 वाक्यों में दीजिये मस्दूरों और किसानों की दशा सुधार्नी के लिए हमें क्या करना चाहिए किसानों की दशा राहितल्यों का परिष आपकी नजर में सबको अपनी अपनी दृष्टी होती हैं इसलिए यहां हमको क्या पूचा जाता हैं आपकी नजर में चिडियां को पिंजरे में रखना उचित्ता वो अपने उत्तर का कारण बताईए अला बोनलो अटिपेटरण वोका पक्षिनी चकगा स्वेच चगा तिर इस बारे में अपने विज़ार बताईए दूसरों के काम आने में ही मने क्या हैं हम दूसरों की सहायता करने चाहिए यही हमारा पाट का उद्देश है मैंने कहा ता फिर से कह रही हो किसानों की सहायता करना मजदूरों की सहायता करना एसे दूसरों के यदिटिवारे की सहा गाने वाली चिडियां पाट का सारामस अपने श्यब्दों में लिखना चाहिए गाने वाली चिडियां पाट का कोई अनुच्छी सम्बाद के रूप में लिखिये सम्बाद देखी यहां सम्बाद माने conversation यहां टु राइट इन conversation एनी पैरग्रफ टेक एनी पैरग्रफ एदैन उक पैरग्रफ इन दीसकोंडी इव लेसन लो उनन अड़ वन्टि दीसकोंडी अधी उकका conversation लागर आयाली अंटे राजिगरे मननारू सायनकुले मननारा तरवाद अधरव यह पाटल की गीताल की वीट की मन जीवितम लो चाला गोप महत्य मुंदी दीनमीद मियोक का अनभवाल चपण्डी जैसे पहला प्रश्न है न वहां संगीत मनोरंजन का एक साधन है वैसा ही प्रश्न है यह भी अब भाशा की बात यहां भाशा की बात आ नीचे दिये गए मुहावरों के भाव समझाए और उनका वाक्यों में प्रयोग कीजिये इक इन्द इचना मुहावरा चाला इंपोर्टेंट टन्त क्लास लोग उड़ा चकागा मीको अस्ता ही इन फ्यूचर लोग उड़ा मीको उपयोग बढ़ता ही वी बाच अदुको आले भाव समझाए उनका वाक्य प्रयोग कीजिये अपने वाक्यों में वाक्य प्रयोग चयालन माटा पहला वन देखे जान में जान आना इत्मी मान होना जान में जान आना कैसे लिख सकते हैं हाप राजा को चिडिया को देखकर जान में जान आ गया आर राजुगार की पक्षिनी चूडंग आने जान में जान आगया तन प्राणम लेचनट लाएंदे आने राय चुमी रिकड़वोंगा मी सेंटन्स सेकंड सेंटन्स कुशी की आंसु आना आनन्द बाशपाल रावटा कुशी की आंसु संतो शंतो वचे ट्वंटी खनीलन माटा आनन्द विबोर होना कुशी की आंसु चिडिया की गाना सुनकर राजा की आंको में कुशी की आंसु आ गए ऐसे लिख सकते आप आप जो भी चाही लिख सकते हैं इस पाट के उपर आप लिख सकते हैं और दूसरे आमें देखिए अनुचेर पड़िये रेकांकित शब्दान सों पर ध्यान दीजिए इक इंद इचिन पेराग्राफ नी चूड़नडी रेकांकित शब्दों पर कुन्नी शब्दाली कड़ा इला ब्रैट गर आयटन जरगेंदी बीटेने अबजरु चेंडी यंद राजा ने चिडिया को प्यार से रखा चिडिया को देखने के लिए लोग दूर दूर से आते ते चिडिया का मधुरगान सबको भाताता भाना मने टू एट्राक्ट माटा माने सुकी रणजिम बजे से दि अट्राक्ट जेसको ने दि मनोहर कह सकते आप चिडिया का संगीत सुनकर सब मन में यही सोचने है कि हे चिडिया तुम कितना मधुर गाती हो इला उका पैरग्राफ इचर इंदिलो कोनी वर्ट से निला ब्रैट का चेटम जरगेंदी मरी द संब नानी चूपिस्थओन ना ASTर इपकड़ उनर ट्वन्ट शेब्दाल अन्नी कुड देखने के लिए लोग इधेखना की लोगकी मद्य नही दि अलाग्ये प्यार रखाई रूडनिट की मद्य नही दी इला रूड़ शेब्दाल योके संब्द्दानी चूपिसन ने इ पट्टगा मन कर्धमाईये पद्धतिलो चेप्पे वेमाईते उन्टायो उसे कारक कहते हैं चाला इंपोर्टेंट टोपिक की लेसन की सम्मनींचे कारक अनी अंटामो इदी व्याकरन कारियमलों उन्टोंनी नेनु मल्ली मीको का वीडियो द्वर इकारक कंटे इंटे अने इ घेको अपाधान कारक से समबंध कारक का के की अधिकरन कारक मे पर सम्भोधन कारक हे अरे अजे आप पडिये फिर से यसब यहा दिके रिक्त स्थानू की पूर्टि उचित कारकों से की जीए इए कालीग उन्नट्वंटी प्लेसस नी सर्याइन कारक शब्दाल उप्योगिन चंडिया नंटुननेरू राज सुन्दर महल डैश रहताता पहलावन दूसर यात्रियों डैश अपने यात्रा वर्नन डैश महल डैश वर्नन किया राजा डैश चिडिया डैश कभी नहीं देखा चोथा चिडिया डैश सोने डैश पिंजरा बनवाया गया पांचवदे के सेव को डैश लड़की डैश पूछा यहां किस कारक शब्दाती है आपको पहचान कर लिखना चाहिए यही हमारे पार्ट से सम्मंदित वाकी है इसलिए आप पार्ट में देखकर यहां इसका आंसर लिख सकते हैं लेकिन इसका वोन से लिखना चाहिए ऐसा वाक्यों को आप मैं फिर से इस कारक शब्दों को आपको समझाओंगी अब यहां देखकर आप इस प्रश्णों का उत्तर दीजिए उत्तर लिखिए यही हमारी इस पार्ट की व्याकर्न कार्य है हमारे दूसरे पार्ट का व्याकर्न कार्यों मैंने वहाँ के प्रिश्न अर्धगराहेता पृतिक्रिया विक्षिर रुजनात कहता भाशा की बात उन सारे बातों को मैंने आपको समझाने की कोशिश की है आप भी कैसे लिख सकते हैं जवाब आपके वोन सेंटेंस में आप लिखना चाहिए लिखने की कोशिश करो आप सब और यहां आखरी में हमको कारकशब्द दिया गया है कारकशब्द दिया गया है उसके बारे में मैं आपको एक दिन समझाओंगी एसी ही वीडियो बनाकर आपको भेज दूंगी आपको ओके धन्यवाद